हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल में जिसका नाम है मदर डॉटर कुकिंग शो। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बचे हुए चावल की बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी। तो चलिए सबसे पहले हम इसकी सामग्री देख लेते हैं। तो यहाँ हमने कुछ मटर ले लिए, एक gajar, दो beans और तीन से चार Hari mirch, tamatar और दो छोटे साइज़ की pyaz हमने ले लिए। थोड़े हमने मूंगफली के दाने लिए हुए हैं रोस्ट किए हुए। अब हम gajar को इस तरह से कट कर लेंगे पतले पतले पीसेस में। इसी तरह हम beans कट कर लेंगे। tamatar, pyaz और Hari mirch भी हमने इस तरह से कट कर ली है। अब हम एक कढ़ाई ले लेंगे, इसमें एक से दो चम्मच हम Desi ghee डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें तेल भी यूज़ कर सकते हैं, पर इसमें Desi ghee का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब घी गर्म होने के बाद हम इसमें एक चम्मच jeera ऐड कर देंगे। jeera जैसे ही तड़क जाए उसके बाद हम इसमें pyaz ऐड कर देंगे और इसे लो फ्लेम पर भून लेंगे। इसे पकने में दो से पाँच मिनट लगेंगे। साथ में इसे हम चलाते रहेंगे। जैसे ही हमारे pyaz लाल हो जाएंगे हम इसमें बाकी की सामग्री ऐड कर देंगे। हम इसमें थोड़ा नमक ऐड कर देंगे। नमक से pyaz थोड़ा जल्दी पक जाते हैं। हमें इन्हें ज़्यादा लाल नहीं करना है, हमें इसे हल्का सा गुलाबी ही रखना है। आप चाहें तो इसे क्रिस्पी करने के लिए थोड़ा ज़्यादा लाल कर सकते हैं। अब ये pyaz पक चुके हैं तो हम इसमें beans ऐड कर देंगे, gajar ऐड कर देंगे, Hari mirch और हमने tamatar ऐड कर दिया है। साथ ही हम इसमें मसाले ऐड करते जाएंगे। तो अब सबसे पहले हमने haldi पाउडर इसमें ऐड कर दिया है, थोड़ा हमने इसमें dhaniya पाउडर ऐड कर दिया है, Lal mirch पाउडर। ये सारे मसाले हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे चला लेंगे इस तरह से। मिक्स करने के बाद इसे हम ढक के पका लेंगे दो से पाँच मिनट के लिए, क्योंकि सब्जियां हमने कच्ची डाली है इसलिए इन्हें पकने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। अगर हम इसे बॉईल करके डालते तो ये जल्दी पक जाती है, पर उससे टेस्ट थोड़ा सा चेंज हो जाता है, इसलिए हमने सब्जियां कच्ची ही रखी। अब सब्जियां जब थोड़ी सी पक जाए तब हम इसमें मटर डाल देंगे और इसे एक बार चलाकर वापस से ढक देंगे। मटर हमने बाद में इसलिए डाली है ताकि वो ओवर कुक ना हो। इसे हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर ढककर पकाना है, जिस सब्जियां हमारी अच्छे से पक भी जाएं और जले भी ना। ये हमारी सब्जियां रेडी हो चुकी हैं। अब हम इसमें बने हुए चावल ऐड कर देंगे। थोड़े से हमने मूंगफली के दाने ऐड किए हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स करके एक से दो मिनट के लिए हम वापस से ढक देंगे, जिससे कि सारे मसाले और सब्जियां अच्छे से चावल में मिक्स भी हो जाएंगी। मसाले और सब्जियों का फ्लेवर इसमें इन्हेंस हो जाएगा, इसलिए हम इसे एक से दो मिनट के लिए ढककर और पका लेंगे। आप चाहें तो ऊपर से इसमें हरा धनिया ऐड कर सकते हैं। चावल को आप अच्छे से मिक्स कीजिए ताकि कोई भी चावल इस तरह के वाइट ना रह जाए, नहीं तो उनमें मसालों का फ्लेवर नहीं जाएगा और फिर वो टेस्ट में अच्छे नहीं लगेंगे। तो इसलिए इन्हें अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये देखिए हमने ढककर इसे पका लिया है और एक बार हम इसे चला लेंगे और चेक कर लेंगे कि कोई भी चावल हमारे इस तरह के फीके तो नहीं है इसमें। ये देखिए चावल हमारे अच्छे से पक चुके हैं, सारे चावलों में अच्छा सा मसाले का फ्लेवर आ चुका है। तो ये चावल हमारे रेडी हैं, इसे अब हम सर्व कर लेंगे। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you.